देवी एहिया यूनिवर्सिटी अब एपलस हो गई है नेशनल असेस्मेंट एंड एक्रिडियेशन काउंसिल ने डियेवीवी को चार में से 3.30 अंक यानिकी को 3804 में से 3138 यानिकी 82 प्रतिशत के साथ एपलस ग्रेड दी है हलाकि 70 प्रतिशत अंक SS यानिकी Self-Study Report के आधार पर मिले हैं जबकि 30 फीसदी अंकों का निर्धार और निरिक्षन रिपोर्ट के आधार पर हुआ मधिवदेश और 36 गण में A प्लस ग्रेड पाने वाली DAVV पहले यूनिवर्सिटी बन गई है पांच साल पहले 2014 में DAVV तीन दिशमलव जीरो नो अंक के साथ एक ग्रेड मिली थी तब भी प्रदेश में A ग्रेड पाने वाली ये पहली यूनिवर्सिटी थी 2014 में टीचिंग विभागों में 165 कोर्स थे ये 215 हो गये बी और बीएस सी ओनलस जैसे अहम कोर्स पहली बाद शुरू किये गये 8 नए MBA कोर्स भी शुरू हुए सभी 29 प्रमुक्र टीचिंग विभागों में 24 बैस्ट क्रेडिट सिस्टम लाग हो गया 14 शौर्ट टर्म कोर्स चादर संक्या 8,380 से 11,500 पर पहच गई है एपलस ग्रेड मिलने के साथ ही युनिवर्सिटी के लिए UGC सहे देश भर की कई फंडिंग अजेंसियों ने भारी भर कर ग्रांट का रास्ता खुलिया है यही नहीं विदेशी युनिवर्सिटी और बड़े उच्च शिक्षन संस्थानों के साथ टाइप में आने वाली तकनी की विवाधाएं भी दूर हो गई है सब सब्सक्राइब बात ही है कि अब देश की बड़े शहरों और विदेशी चात्रों का आकशित करने में डिये वीवी को कोई परिशानी नहीं आएगी सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस दे बेल आइकन फूर अपडेट्स